Hello friends, Seema designs YouTube channel में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए फिर से एक नए डिजाइन की वीडियो लेकर आई हैं। तो देखिए, हमारी पैंट की मोहरी का डिजाइन रहेगा।
ये हमारी पैंट है जिसकी मोहरी आठ इंच है, ये ऐसे डबल फोल्ड में है। अब हमने चार इंच बाई साढ़े तीन इंच की बुकरम ली है और इसको हम बीच से ऐसे फोल्ड कर लेंगे। तो देखिए, ये इस टाइप का पैटर्न मैंने पहले ही कट कर रखा है। यहाँ से ढाई इंच है और यहाँ से पौने दो इंच है। इसको ऐसे बीच से फोल्ड करके इसे भी हम इसके ऊपर रखेंगे और फिर मार्किंग करेंगे। तो देखिए, आप भी ये इस टाइप का पैटर्न कट कर लें, या तो पेपर पर या बुकरम पर, जिस पर भी आपको अच्छा लगे। और फिर इसके साथ साथ ऐसे एक और मार्किंग करेंगे और फिर इसे हम कट कर लेंगे। ठीक ऐसे ही हमने पांच पैटर्न कट करने हैं जो मैंने कर लिए हैं। यदि आपकी मोहरी की चौड़ाई अधिक है तो आपको ज़्यादा करने पड़ेंगे। और देखिए, अब मैंने इन पैटर्न को फैब्रिक के साथ पेस्ट कर रखा है फ्यूज पेपर की हेल्प से। और जो ये एक्स्ट्रा कपड़ा है इसे हम अंदर की साइड फोल्ड कर लेंगे बड़ी चाल से, ताकि हमें इसे लगाने में आसानी हो। तो ऐसे ही इसे हमने पहले ही फोल्ड कर लेना है। ऐसे सभी को फोल्ड करने के बाद हम इसे पैंट के साथ लगाएंगे। तो देखिए, लगभग दो, दो इंच के ऊपर हम इसे ऐसे एडजस्ट कर लेंगे। हमारे पास पांच थे तो इसलिए मैंने एक को सेंटर में रखा है। हमने सभी को ऐसे एडजस्ट करते हुए आलपिन लगा लेनी है ताकि हमारे ये पैटर्न ऊपर नीचे नहीं हो। तो देखिए, हमारी मोरी आठ इंच की थी, उसमें हमारे पांच ही पैटर्न आएंगे। यदि आपकी मोरी अधिक है तो आपको अधिक पैटर्न बनाने पड़ेंगे। अब इसके ऊपर हम सिलाई लगाएंगे। तो सिलाई आपको बारीक चाल से लगानी है और बिल्कुल जो हमने बुकरम का पैटर्न कट किया था उसके किनारे के साथ साथ लगानी है। तो देखिए, हमने इसमें सिलाई लगा दी है। ठीक ऐसे ही हम सभी पैटर्न पर सिलाई लगा देंगे।
देखिए हमने सभी पर सिलाई लगा दी है। अब हम जो इसके बीच का कपड़ा है उसे कटिंग करेंगे। ऐसे बीच के कपड़े को कटिंग करके इसमें छोटे-छोटे कट्स के निशान भी लगाएंगे, ताकि जब हम इसे पलटे तो इसमें सलवटें नहीं आए। ऐसे हमने छोटे-छोटे निशान लगाने हैं और धागे को कटने नहीं देना। यदि गलती से कट भी जाए तो आपको फिर से सिलाई लगानी है। ऐसे हमने सभी पैटर्न को कट कर लिया है। अब हम इसे देखिए पलट देंगे। तो ऐसे हमने सभी को पलट लेना है। ऐसे पलटकर हम अब इसके ऊपर अच्छे से प्रेस कर लेंगे, जिससे ये अच्छे से बैठ जाएगा। और अब हमने ये उरेब का कपड़ा लिया है, इससे हम सवा इंच की पट्टी कट करेंगे। तो देखिए फ्रेंड, आपको ये सवा इंच की पट्टी उरेब की ही लेनी है। यदि आपने सीधी पट्टी ले ली तो आपका पैटर्न नहीं बनेगा। इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है कि पट्टी आपको उरेब की ही लेनी है। देखिए ऐसे हमने उरेब की काफ़ी सारी पट्टी बना रखी है। इसके हमने पाँच पाँच इंच के पीस बना रखे हैं। इनके ऊपर हम पानी की स्प्रे कर देंगे, जिससे ये हल्की हल्की गीली हो जाएगी। और फिर इनको देखिए ऐसे फोल्ड करते हुए हम प्रेस कर लेंगे। इनको हमने राउंड में घुमाना है और प्रेस करनी है। तो यदि आप इनके ऊपर पानी की स्प्रे कर देंगे तो ये अच्छे से ऐसे राउंड शेप में आ जाएगी। अब हम इन्हें अपनी पैंट की मोहरी के साथ लगाएंगे। तो देखिए इन्हें पैटर्न को ऐसे ही रेडी करना है। यह सिलाई हमने छोटी चाल से और बिल्कुल किनारे के साथ साथ लगानी है और इस सिलाई के साथ ही हमने इन लूप्स को इसके साथ अटैच करना है।
तो देखिए काफ़ी अच्छे से एडजस्ट हो गई है और काफ़ी सुंदर सा डिजाइन बन के रेडी हुआ है। ऐसे ही हमने सभी होल्स में सभी पट्टियों को लगा लेना है। तो देखिए इसमें भी हमने लूप्स को लगा दिया है। काफ़ी सुंदर सा पैटर्न बन के रेडी हो रहा है। हमने ठीक ऐसे ही सभी होल्स में लगा लेने हैं। तो देखिए हमने सभी में लगा लिए हैं। ये इस टाइप का हमारा पैटर्न बन के रेडी हुआ है। अब हम देखिए यहाँ से पौने इंच पर निशान लगाएंगे। पौना इंच पर हमने निशान लगाना है और यहाँ से भी हम सभी होल्स के नीचे पौने पौने इंच पर निशान लगाएंगे और इसे ऐसे राउंड शेप में एक दूसरे को मिला देंगे। देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको काफ़ी जो आसान पैटर्न है उससे बता रही हूँ। चाहते तो आप इसे बुकरम पर कट करके भी लगा सकते थे, लेकिन ऐसे बनाएंगे तो आपके लिए काफ़ी आसानी रहेगी। आप इसे काफ़ी आसानी से बना सकते हैं। इन्हें ऐसे कट कर लेंगे। इससे आपका जो पैटर्न है वह बिल्कुल परफेक्ट बन के रेडी होगा। तो देखिए ऐसे हम कट करने के बाद बुकरम लेंगे और बुकरम के ऊपर हमने फैब्रिक को रखना है। ये ढाई इंच की बुकरम है और इसके ऊपर हमने तीन इंच का फैब्रिक रखा है। और देखिए अपनी पैंट की मोहरी को ऐसे उल्टा रखेंगे और फिर ऐसे सिलाई लगाएंगे। यह सिलाई आपने एक बूट की दूरी से लगानी है और बारीक चाल से लगानी है।
ऐसे हम सिलाई लगा लेंगे और फिर इन्हें जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इसे कट कर देंगे। देखिए हम इसे ऐसे अच्छे से कट कर लेंगे और कट करने के बाद इसके ऊपर छोटे-छोटे कट्स के निशान लगाएंगे ताकि हम इसे पलटे तो इसमें सलवटें नहीं आए। और पलटकर अब हम इसके ऊपर प्रेस भी कर लेंगे। तो देखिए हमने इसे पलट लिया है और अब हम देखिए पलटने के बाद इसे फैब्रिक को ऐसे फोल्ड करते हुए बुकरम के साथ इस पर सिलाई लगा लेंगे और फिर इस पर हम तुरपाई कर लेंगे। तो फ्रेंड्स आपको हमारा ये मोहरी डिजाइन कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। यदि अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन दबा लें ताकि हम नई वीडियो डालें तो उसका नोटिफिकेशन भी आपको मिलता रहे। हम इस चैनल पर ऐसे ही नई-नई वीडियो लाते रहते हैं। एंड तक वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच।